Welcome to the channel Agri with Avant. Today further continue our entomology series. Today we discuss about the wings and their modification. ये जो पीडीएफ है ये अलग-अलग इंडिया के लीडिंग साइंटिस्ट द्वारा तैयार की गई है, तो वीडियो का क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। तो अब हम अब स्टार्ट करते हैं हमारे विंग्स के बारे में। पहले कुछ जानते हैं बेसिक पॉइंट्स। इंसेक्ट वो वाले इन्वर्टिब्रेट्स हैं जिनके अंदर विंग्स होते हैं, बाकी किसी भी इन्वर्टिब्रेट में कोई विंग नहीं होते, और इसी के कारण ये ट्रू फ्लाइट कर सकते हैं, मीन्स इनमें फ्लाइंग कैपेबिलिटी होती है। विंग्स की प्रेजेंस और एब्सेंस के बेसिस पे हमने दो सब क्लासेस में डिवाइड किया है क्लास इंसेक्टा को। पहला है टेरिगोट्स और फिर हमारा एटेरिगोट्स। टेरिगोट्स वो होते हैं जिनके अंदर विंग्स होते हैं और फ्लाइंग कैपेबिलिटी उनकी अच्छी होती है। टेरिगोट्स के अंदर हमारे जो विंग्स है ये कहाँ से अराइज होते हैं, जो डोर्सो वेंट्रल रीजन होता है, मीन्स जो साइड वाला रीजन होता है। मान लीजिए ये हमारा इंसेक्ट का पूरा है, तो ये साइड वाला रीजन यहाँ से होंगे, लेटरल, लेटरल साइड वाले रीजन से ये क्या होंगे, ओरिजिनेट होंगे। और कौन से उससे होंगे, मीजो और मेटाथोरेसिक सेगमेंट से ये राइज होंगे। और जो फ्रंट पेयर ऑफ विंग्स है इनको हम फोर विंग्स कहते हैं, और जो पीछे वाला पेयर होता है उनको हम हाइंड विंग्स कहते हैं। विंग्स नॉर्मली हमारे, नॉर्मली क्या मोस्टली ही हमारे अडल्ट स्टेज में प्रेजेंट होते हैं, कुछ लार्वा के वगैरह में कुछ नहीं होता। अगर हम स्ट्रक्चर ऑफ विंग की बात करें तो ये नॉर्मली मेम्ब्रेनस टाइप का होता है और ट्रायंगुलर होते हैं आउटलाइंस में, मीन्स इनका एक ट्रायंगुलर फॉर्मेट होता है। और विंग्स में हमारे तीन एंगल होते हैं और तीन मार्जिन्स होते हैं, ठीक है। अगर हम एंटीरियर मार्जिन की बात करें तो वो कौन सा होता है, मीन्स सामने वाला जो मार्जिन होता है वो कोस्टल मार्जिन होता है, और जो आउटर वाला मार्जिन होता है वो एपिकल मार्जिन होता है, और जो पोस्टीरियर वाला पीछे वाला मार्जिन होता है वो एनल होता है। एक बार आप इसको फोटो से देखो, डायग्राम से, ये देखो, ये इसका डायग्राम है। ये वाला हमारा कोस्टल हो गया, ये एपिकल हो गया, ये, ये वाला हमारा एनल हो गया। ये वाले इसके तीन रीजन हैं, ठीक है। और अब हम इसके एंगल की भी बात करेंगे बाद में, पहले एक बार वो देख लेते हैं, ठीक है। जो एंगल होता है, जो इनक्लोज होता है कोस्टल मार्जिन और थोरेक्स, थोरेसिक रीजन में वो हमारा होता है ह्यूमरल एंगल। मीन्स ये हमारा मान लिया विंग है, ये हमारा थोरेसिक रीजन है, जो ये वाला एंगल होगा ना, इसको हम कौन सा बोलेंगे, ह्यूमरल एंगल बोलेंगे। और जो कोस्टल और एपिकल मार्जिन के बीच में होता है उसे हम एपिकल मार्जिन बोलते हैं। ये हमारा विंग है और विंग के जो ये कोस्टल वाला रीजन था सामने वाला, और ये वाला कौन सा था, एपिकल मार्जिन। जो ये वाला एंगल होगा ना, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम एपिकल एंगल बोलेंगे। और थर्ड वाला हम हमारा है एपिकल और एनल मार्जिन के बीच में हमारा कौन सा होगा, एनल एंगल होगा। मीन्स ये हमारा एपिकल रीजन है, ये हमारा एनल रीजन है, तो ये वाला जो एंगल होगा ना, हम इसको क्या बोलेंगे, एनल एंगल बोलेंगे या टोर्नस एंगल बोलेंगे। ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है। आप इसके आगे, हम आगे डायग्राम को देखेंगे तो ये पूरा का पूरा कंप्लीट हमें समझ में भी आ जाएगा।
अब हम WING VENATION की बात करते हैं। ये कॉमस्टोक और नीडहैम ने दिया था 1898 में। ये कि बेसिकली क्या होता है, arrangement of veins in insect wings. Wing means हमारे जो अलग अलग वेन्स हैं वो किस तरह से अरेंजमेंट है उनकी, उसी को हम सबको क्या बोलते हैं, हमारा WING VENATION बोलते हैं, अरेंजमेंट ऑफ वेन्स को। ठीक है, जो प्रिंसिपल वेन होती है ये पूरी की पूरी लेंथ वाइज लॉन्गिट्यूडनली हमारी आगे की तरफ बढ़ती रहती हैं। जो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स क्रस्ट की साइड होते हैं, क्रस्ट वो जो हमारा ऊपर वाले रीजन होता है, जैसे ये वाला क्रस्ट हो गया, तो इसको हम क्या बोलेंगे, कन्वेक्स वेन, इसे हम पॉजिटिव साइन देते हैं। ठीक है, और जो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स हमारी ट्रफ की तरफ से रन करेंगे उनको हम कनकेव वेन्स बोलेंगे और इनको हम नेगेटिव साइन असाइन करेंगे, मीन्स इनका साइन नेगेटिव होता है। और जो छोटी छोटी वेन्स जो दो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स के बीच में कनेक्शन का काम करती हैं, एक ये लॉन्गिट्यूडनल वेन है, एक ये है, इनके बीच में जो कनेक्शन करने का काम करेंगी उनको हम क्या बोलेंगे, क्रॉस वेन्स बोलते हैं उनको हम। और कॉमस्टोक के हिसाब से आठ तो लगभग लॉन्गिट्यूडनल वेन्स होती हैं, मीन्स जो सीधा सामने की तरफ ऐसे जाती हैं, और सिक्स होती हैं जो हमारी क्रॉस वेन्स होती हैं, जो ऐसे कनेक्शन का करने का काम करती हैं। ठीक है, ये हमारा WING VENATION के बारे में होगा। अब इनके बारे में जो विंग्स में लॉन्गिट्यूडनल वेन्स हैं उनके बारे में कुछ बातें जानते हैं। जो हमारी पहली वेन होती है, जो हमारी जिसे हम कोस्टा भी कहते हैं, वो अनब्रांच्ड वेन होती है, मीन्स उसकी कोई ब्रांच नहीं होती, वो कभी भी फर्दर डिवाइड नहीं होती। स्ट्रॉन्गेस्ट वेन हमारी कौन सी होती है, हमारी रेडियस होती है। ये कुछ फैक्ट हैं, सिंपल फैक्ट हैं। इसकी फाइव ब्रांचेज होती हैं। और जो मीडियन है ये हमारा हेमिप्टेरा में एब्सेंट होता है। और जो मीडियन एंटीरियर है जिसे हम एम ए भी बोलते हैं, ये लॉस्ट हो जाता है लगभग सारे के सारे इंसेक्ट में बाद में, एक्सेप्ट एम्फीमेप्टेरा, इस, इसमें छोड़ के बाकी सब में ये लगभग एब्सेंट हो जाता है। अब हम बात करते हैं जो भी हमारी लॉन्गिट्यूडनल वेन्स हैं उनके बारे में, कौन कौन सी हैं। देखो सबसे पहला हमारा कोस्टा है जिसे हम सी पॉजिटिव से दिखाते हैं, फिर हमारी सब कोस्टा है, ठीक है, फिर हमारी रेडियस है, फिर हमारी मीडिया है, फिर हमारी क्यूबिटस है सी you negative वाली, फिर हमारी first anal, second anal and third anal, ये हमारी है। एक बार इसको फर्स्टली हम डायग्राम से देखते हैं तभी ये क्लियर होगा। कोस्टा है हमारी, सब कोस्टा है, इसी तरह हमारी रेडियस है, फिर ये एम वाली होगी, फिर क्यूबिटस होगी, फिर हमारी anal, first anal, second anal, third anal, ये हमारे फर्दर सब डिवाइडेड हैं इसके, ये अब हम आगे देखेंगे। ठीक है, हमारी सब कोस्टा है, इसका कोई भी ये सिंगल अनब्रांच होती है पहली कोस्टा वाली, फिर सब कोस्टा वाली इसके दो, दो ये ऐसे ब्रांच हो गए सब कोस्टा वाले के। फिर हमारी ये रेडियस है, इसके कई सारे ब्रांच होते हैं, हम इसको एक बार देख लेते हैं हमारी थ्योरी में क्या लिखा है।
देखो जो हमारी कोस्टा है वो कन्वेक्स होती है और उसकी कोई ब्रांच नहीं होती, सिंपल बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर हमारी सब कोस्टा है, ये कोस्टा के बाद वाली है और इसमें कुछ कई बार ब्रांच हो भी जाती है जो मैंने अभी आपको दिखाया है। फिर हमारी जो रेडियल है थर्ड वाली, जिसे हम आर से डिनोट कर रहे थे, वो कॉन्वेक्स होती है और ये दो, दो ब्रांच डिवाइडेड होती है इसकी। एक तो होती है, पहली होती है आर वन और दूसरी होती है आर एस। आर एस हमारी रेडियल सेक्टर होती है। जो आर वन होती है हमारी वो कॉन्वेक्स होती है और अनब्रांच होती है। आर वन का फर्दर कोई टुकड़ा नहीं होता। जो आर एस है, जो हमारा आर एस किसका टुकड़ा है, रेडियस, रेडियन का, रेडियल का, ठीक है। आर एस हमारी कनकेव होती है और कई सारे टुकड़ों में ब्रांच होती है आर टू से लेके आर फाइव तक। ये इसके सब ब्रांचेज हैं। पहले एक बार देखो आप डायग्राम से देखो, ये हमारी कोस्टा थी, एक सिंपल थी, फिर हमारी सब कोस्टा थी ये वाली, बाद में इसके दो टुकड़े हो गए। फिर हमारी आती है रेडियन वाली, इसका देखो ये हमारी जो पहली सीधी चली गई इसे हम आर वन बोल रहे थे, इसका कोई टुकड़ा नहीं। फिर आर एस थी हमारी, ये वाली आर एस आ गई। आर एस के फर्दर हमने कितने टुकड़े हो गए इसके, ये हमारी are to चली गई, यहाँ से फिर आर थ्री चली गई, फिर यहाँ पे आर फोर हो गई, फिर आर फाइव हो गई। यानी जो यहाँ तक है हमारा वो रेडियन तक का हिस्सा है, हमारे आर एस के इतने टुकड़े हो गए, ठीक है। ये आर एस थी। फिर हमारी आती है एम वाली। एम वाली हम एक बार देख लेते हैं पहले इसमें थ्योरी में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। अब आती है हमारी मीडियन वेन, जो बेसिकली दो टुकड़ों में डिवाइडेड है। पहला हमारा मीडिया एंटीरियर जिसे हम एम ए भी बोलते हैं, फिर मीडिया पोस्टीरियर जिसे हम एम पी भी बोलते हैं। इसको कुछ आप थोड़े एग्जाम्पल से रिलेट करके एक बार माइंड में लेके आओगे तो ये क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। एम ए हमारी कॉन्वेक्स होती है और जो डिवाइड होती है दो ब्रांचेज में, M, M A one, M A two. और जो एम पी है हमारी वो हमारी कॉन्केव होती है, जो चार टुकड़ों में डिवाइडेड होती हैं, M P one, M P two, three and four, ठीक है। मीन्स हमारी जो मीडिया इंटीरियर है उसके दो, दो है टोटल। और ये फर्दर क्या कौन कौन सी हैं, मीन्स पहला वाला कौन सा था हमारा एम ए था, फिर हमारा एम पी था। एम ए के हमारे फर्दर दो टुकड़े हैं और एम पी के हमारे चार हैं। ये इसका एक सिंपल बात है। फिर हमारी आती है क्यूबिटस। क्यूबिटस हमारी दो ब्रांचेज में डिवाइडेड है, पहला क्यूबिटस वन और क्यूबिटस टू, ठीक है। हमारी क्यूबिटस किस कितने हैं इसके टोटल दो हैं। और जो इसमें कौन कौन से हैं, क्यूबिटस वन और दूसरी कौन सी है क्यूबिटस टू। और क्यूबिटस वन फर्दर सब डिवाइडेड है, क्यूबिटस वन ए, ठीक है, cubitus one A and cubitus one B. और जो सी you to थी हमारी वो नॉर्मली अनब्रांच होती है। और अब आते हैं हमारे फाइनल वाली, कौन कौन सी है, फर्स्ट एनल है, फिर सेवन्थ हमारी कौन सी थी, सेकंड एनल थी, फिर थर्ड एनल थी। ये नॉर्मली अनब्रांच्ड होते हैं, कुछ केसेस में ब्रांच भी हो जाती है इनकी, ठीक है। एक बार फिर से देखो आप इनको डायग्राम से।
कोस्टा, सब कोस्टा, रेडियल, फिर हमारे मीडियन आ गई। मीडियन में कौन सा था हमारा, एम ए आ गया पहले, फिर हमारे मीडियन पोस्टीरियर, पहले एम मीडियन एंटीरियर, फिर मीडियन पोस्टीरियर, फिर एम ए हमारी दो में डिवाइड हो गई थी, M A one and M A two, ठीक है, इतना हो गया क्लियर। फिर हमारी जो एम पी है वो एम पी कितने टुकड़ों में डिवाइडेड है, M P one, M P two, M P three हो गया, ये एम पी फोर हो गया, फोर तक डिवाइडेड हो गया है, ठीक है, ये एम, एम का हो गया। फिर हमारी क्यूबिटस आती है, क्यूबिटस वन, ठीक है, क्यूबिटस वन के कितने टुकड़े थे, दो थे, cubitus one A, cubitus one B. फिर जो हमारी क्यूबिटस टू थी उसके कोई फर्दर टुकड़े नहीं थे, वो अनब्रांच नहीं थी। ये हमारे क्यूबिटस का क्लियर हो गया। फिर हमारी फर्स्ट एनल आती है, फिर हमारी ये वाली सेकंड एनल आ गई, फिर ये हमारी थर्ड एनल आ गई। ये हमारा टोटल WING VENATION है। अब जो बीच वाली ये रह गई हमारी क्रॉस वेन्स, अब इनको एक बार देख लेते हैं हम थ्योरेटिकल पोर्शन में। क्रॉस वेन्स पहले आती है हमारी ह्यूमरल क्रॉस वेन, जो किसके बीच में होती है, कोस्टा और सब कोस्टा के बीच में। ये हमारा मान लिया कोस्टा था, ये हमारा सब कोस्टा है, इसके बीच में जो भी जंक्शन होगा ना वो हमारी ह्यूमरल क्रॉस वेन होती है, ठीक है। फिर आती है हमारी रेडियल क्रॉस वेन, जो आर वन में और आर एस के बीच में थी। जो हमारा रेडियन वाला था ना, रेडियल, उसमें आर वन पहली ब्रांच थी और are to उसकी दूसरी ब्रांच थी, और जो इनके बीच में जो प्रेजेंट होगा वो हमारा रेडियल क्रॉस वेन होगा। <clears throat> फिर आता हमारा सेक्टोरल क्रॉस वेन, ये किसके बीच में प्रेजेंट होता है, <clears throat> रेडियल सेक्टर के बीच में, जो जनरली आर थ्री से आर फोर के बीच में होता है नॉर्मली, लेकिन एक्सेप्शन हर जगह होते हैं। रेडियल मेजियल हमारी क्रॉस वेन आर एम से थे, ये रेडियल और मीडियल के बीच में होती है। <clears throat> इसको हम डायग्राम से देखेंगे एक बार आगे। मीडियल क्रॉस वेन ये हमारी किसके बीच में थी, branches of media anterior and media posterior, जो हमारी एम ए था, एम ए था और जो एम पी था, ठीक है, ये हमारा एम ए है, ये हमारा मान लिया एम पी है, इनके बीच में जो भी है वो क्रॉस सेक्शन है उसको हम क्या बोलते हैं, मीडिया क्रॉस वेन, ठीक है। फिर हमारी मीडिया क्यूबिटल वेन थी, जो मीडिया और क्यूबिटस के बीच में थी, ठीक है, मीडिया और क्यूबिटस के बीच में हमारी मीडियो क्यूबिट, क्यूबिटल है। देखो ये हमारी ह्यूमरल क्रॉस वेन आ गई सी और एस सी के बीच में। फिर हमारे रेडियो रेडियो मीडियल क्रॉस वेन आ गई, ठीक है, ये हमारी मीडियो क्यूबिटल वेन आ गई, जो किसके बीच में है, एमपी और सी यू के बीच में है, मीन्स एम और क्यूबिटस के बीच में है हमारे मीडियो क्यूबिटल वेन. इसी तरह जो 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 फॉर्मेट बता है उन्हीं के बीच में ये प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। ये क्रॉस वेन्स हैं ऊपर वाली और कनकेव हैं। ये पूरा का पूरा हमारा WING VENATION है। इसके अंदर हमारी लॉन्गिट्यूडनल वेन्स भी हैं सारी की सारी, और जो ये साइड वाली क्रॉस वेन्स भी हैं कुछ।
ठीक है, एक बार आप इनको दोबारा से पढ़ना, फिर ये क्लियर हो जाएगा सारा का सारा। ये मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है, अगर आप देखना चाहो तो देख लेना। जो हमारी हाई फ्लाई और नौ किलोमीटर की स्पीड से दौड़ती है, मीन्स उड़ती है, होवर फ्लाई बारह से, होक होक मोथ हमारा सत्रह से और बटरफ्लाई नाइन्टी किलोमीटर पर आवर से। कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, अगर आप देखना चाहो तो देख लेना। अब आता हमारा इंसेक्ट विंग के जो भी मॉडिफिकेशंस हैं, ये हमारा इंपॉर्टेंट क्रिटिकल, एक तो हमारा विंग वेनेशन इसके अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो एक हमारा इंसेक्ट विंग के मॉडिफिकेशन है, ये इसके अंदर हमारा सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहला आता हमारा हेमिलेट्रा। इस केस में क्या होगा, जो बेसल हाफ होगा विंग का वो थिक हो जाएगा और ओपेक हो जाएगा। मीन्स एक हमारा जो ऊपर वाला बेसल हाफ है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और दिखेगा नहीं उसमें से कुछ ओपेक होता है जो, इसको हम कोरियम बोलते हैं। और जो पीछे वाला डिस्टल हाफ है वो हमारा क्या हो जाएगा, जो दूर वाला रीजन है वो मेम्ब्रेनस हो जाएगा, उसके अंदर हमें सारी की सारी वेन्स क्लियर दिखेंगी और इसे हम मेम्ब्रेन बोलते हैं। फोर विंग ऑफ बग्स में इस तरह का देखा जाता है, मीन्स सामने वाला जो डिस्टल हाफ बेसल हाफ है जो बेस की तरफ है वो थोड़ा हा थिक और हार्ड स्ट्रक्चर है जिसे हम कोरियम भी बोलते हैं, और जो दूर वाला है वो क्या है हमारा, वो मेम्ब्रेनस है, वो साफ क्रिस्टल क्लियर दिखता है उसमें से। और ये किसमें देखा जाता है हमारा हेमिलेट्रा वाला मॉडिफिकेशन, ये फोर विंग्स ऑफ बग्स, जो बग्स की सामने वाली विंग्स है उसमें देखा भी जाता है। आप डायग्राम से इसको समझ भी सकते हैं, ठीक है। अब आता हमारा इलेट्रा। इलेट्रा क्या होता है, ये जो फोर विंग्स है वो मॉडिफाई हो जाती है थिक और हार्ड और ओपेक हॉर्नी सीट में, मीन्स एक हार्ड स्ट्रक्चर बना लेंगे फोर विंग्स। ये किस में देखा जाता है हमारा, बीटल्स और वीविल्स के अंदर इलेट्रा टाइप का देखा जाता है, जिसमें हमारी जो सामने वाली विंग्स है उसमें horny sheet like structure develop हो जाता है। डायग्राम से देखो आप एक बार, इलेट्रा देखो ये वाली विंग्स है कितने हार्डी और ओपेक स्ट्रक्चर हैं, और ये पीछे वाली ये हमारी कौन सी हैं, जो हाइंड विंग्स हैं, ये हमारी उड़ने में काम आएंगे, और जो सामने वाली है इनका कोई उड़ने में कोई रोल नहीं होता, ये सिर्फ मेनली प्रोटेक्शन के लिए होते हैं। ये इलेट्रा का एग्जाम्पल है हमारा बीटल्स और वीविल्स, ठीक है। अब आता हमारा टेगमिना। टेगमिना हमारी फोर विंग्स होती हैं, इसमें थिक और लेदरी हो जाती हैं, और ये भी हमारी उड़ान के दौरान इनका कोई काम नहीं होता। इसके अंदर जो वेन्स हैं वो डिवाइड करती रहती हैं और बार बार डिवाइड करती रहती है और इतना थिक स्ट्रक्चर बना लेती हैं कि वो बिल्कुल हार्ड हो जाता है और लेदरी टाइप में, जैसे हमारा लेदर का शूज़ होता है उस तरह ये डेवलप हो जाती हैं, ठीक है। और किस में देखा जाता है ये fore wings of the grasshopper and cockroaches, जो कॉकरोच की और ग्रास होपर की जो आगे वाली विंग्स होती हैं जो मीजो थोरेसिक रीजन पे प्रेजेंट होती है, उनके अंदर टेगमिना टाइप का मॉडिफिकेशन देखा जाता है, और ये विंग के अंदर इनका कोई रोल नहीं होता उड़ने में।
फिर आती है हमारी मेम्ब्रेनस। हमेशा ये बात ध्यान रखना, कोई भी मेम्ब्रेनस चीज़ होगी, जो कोई पतली हल्की, जैसे कागज़ हमारा जैसे ज़्यादा उड़ता है या फिर हमारा कोई भी हार्ड स्ट्रक्चर ज़्यादा उड़ता है, तो सिंपल बात है जो ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन मेम्ब्रेनस टाइप का स्ट्रक्चर होगा वो ज़्यादा उड़ेगा। तो ये थिन होती हैं और ट्रांसपेरेंट विंग होती हैं, क्लियर वेनेशन मीन्स इसमें देखो आप, ये सारे के सारे वेनेशन हमें साफ साफ दिख रहे हैं। ये हमारा मेम्ब्रेनस टाइप है, ये हमेशा यूजफुल होते हैं फ्लाइट में, ज़बरदस्त उड़ान भरती हैं ये वाली। Both wings of dragon flies, damsel flies, bees, wasp, इन सब के अंदर ये देखा जाता है। और जो ग्रास हॉपर की सामने वाली विंग्स थी वो तो हमारी किस में आ गई थी, हमारी टेगमिना के अंदर सामने वाली आ गई थी four wings of grasshopper. और ग्रास हॉपर की जो पीछे वाली हैं वो किस में आएंगी, मेम्ब्रेनस में, जिनका इंपॉर्टेंट रोल होता है उड़ने में। इसी तरह कॉकरोच की इन सब की पीछे वाली विंग्स आ जाएंगी, ठीक है। और जो ट्रू फ्लाइज उनकी सामने वाले विंग में ऐसा मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर देखा जाता है, इससे आप रिलेट कर सकते हैं इसको। फिर आता हमारा स्केली विंग्स। स्केली विंग्स क्या होते हैं, विंग्स हमारे सेम टू सेम थोड़े से ऊपर वाले जो हमने देखा अभी मेम्ब्रेनस टाइप उससे मिलते जुलते हैं, लेकिन इसमें क्या खास बात है, इसके अंदर थोड़े से यूनिसेलुलर स्केल्स टाइप में आ जाते हैं, थोड़ा हाँ स्केल स्केल से फॉर्मेट में आ जाते हैं पूरे के पूरे सरफेस के ऊपर। और जो ये स्केल हैं ये विंग सरफेस के ऊपर इंक्लाइंड होते हैं, मीन्स ऐसे झुके होते हैं टेढ़े, और ओवरलैप करते रहते हैं एक दूसरे के ऊपर से, और पूरी की पूरी कंप्लीट कवरिंग बना देते हैं, पूरा स्ट्रक्चर डेवलप कर लेते हैं। और जो ये स्केल्स हैं ये क्या देती हैं, कलर देते हैं हमें। कोई भी इंसेक्ट के जो विंग्स के ऊपर जो कलर दिखता है वो स्केली विंग्स के कारण ही होता है। और इनका रोल क्या है, इनका रोल हमारा क्या है, ये एयर के फ्लो को स्मूथ कर देते हैं विंग्स और बॉडी के ऊपर से। मीन्स आसानी से हमारी जो हवा है वो इंसेक्ट के विंग और बॉडी से टकराएगी और उसके अच्छे से फ्लो करेगी और उसका एक उड़ान भरने में उसकी हेल्प करेगी। ये किस में देखा जाता है, जो मोथ और बटरफ्लाइज में, क्योंकि स्केली विंग्स के कारण थोड़ी उड़ान में भी हमारी सहायता होती है, ठीक है। इसको आप डायग्राम से देखो एक बार, ये देखो स्केल्स कितने ये छोटे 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 ये धब्बे कितने डेवलप हुए हैं, ये सब हमारे किस में देखे जाते हैं, बटरफ्लाइज और मोथ्स में। ये हमारा कौन सा टाइप है, स्केली विंग्स। अब आता हमारा फ्रिंज्ड विंग्स। इसके अंदर जो रिड्यूस्ड हो जाता है हमारा वेनेशन, देखो ये बिल्कुल कितना ज़्यादा वेनेशन कम हो गया है, बिल्कुल थोड़ा हो गया है। और जो विंग्स हैं ये फ्रिंज्ड हो जाते हैं, बिल्कुल लॉन्ग मार्जिनल हेयर्स भी आ जाते हैं इसमें। देखो ये हेयर्स कितने ज़्यादा डेवलप हो गए, मीन्स ये बहुत ज़्यादा फ्रिंज हो गई, मीन्स कटी फटी टाइप में हो गई ज़्यादा। और ये वाले इसमें मार्जिनल हेयर्स भी आ गए, ठीक है। ये वाले इंसेक्ट जो हवा के अंदर तैरते रहते हैं, स्विम करते हैं एयर के अंदर। और जो थ्रिप्स होता है हमारा, जो तेला होता है, उस टाइप के अंदर ही हमारे फ्रिंज्ड विंग्स देखी जाती हैं, उसके अंदर ये हवा में बिल्कुल तैरता रहता है। फिर हम आते हैं फ्यूजर्ड विंग्स। ये हमारी लॉन्गिट्यूडनल डिवाइडेड होती हैं किसमें, twice forming a fork like structure, ठीक है। देखो ये हमारी फर्स्ट विंग थी, इसके दो टुकड़े हो गए बाद में, फर्स्ट विंग है इसके दो टुकड़े हो गए, और जो हमारी पीछे वाली विंग्स है इसके देखो तीन टुकड़े हो गए यहाँ पे। ये वाला हमारा फिजर्ड विंग्स होते हैं, ठीक है। पहले वाले के दो हो गए थे, और जो हाइंड विंग्स हैं उसके ट्वाइस या थ्री आर्म्स हो जाते हैं। All the forks possess small marginal hair, सब के सब ऊपर देखोगे आप छोटे छोटे मार्जिनल हेयर्स दिखेंगे और ये फ्लाइट के अंदर इंपॉर्टेंट रोल है। देखो ये छोटे छोटे ये बाल टाइप के स्ट्रक्चर सब के सब इसमें डेवलप हुए हैं, ये हमारे फ्यूजर्ड विंग होते हैं। और जो प्लूम मोथ होता है हमारा, ये इसका एग्जाम्पल है फ्यूजर्ड विंग्स का। एग्जाम्पल जरूर याद रखना, एग्जाम्पल मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी। फिर हमारा आता है halteres, hind wings of house flies. जो हमारी जो घर के अंदर मक्खी होती है उसके जो पीछे वाले विंग्स है, हाइंड विंग्स मतलब मेटाथोरेसिक रीजन पे जो विंग्स प्रेजेंट है उसके अंदर छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाते हैं, बिल्कुल छोटे छोटे लेवल पे, उन्हें हम होल्टर्स बोलते हैं। और ये तीन रीजन में डिवाइडेड होते हैं, पहला हमारा स्केबेलम, ठीक है, इनलार्ज बेस, फिर हमारा पेडिसेल और फिर कैपिटेलम। स्केबेलम, पेडिसेल और कैपिटेलम। और ये बैलेंसर का काम करते हैं और डायरेक्शन देती है फ्लाइट में, मींस जब वो हवा में उड़ती हैं तो उनको बैलेंस करने का काम करते हैं और उड़ान के दौरान उनकी डायरेक्शन को भी बताने का काम करते हैं होल्टर्स। ये hind wings of house flies का एग्जाम्पल है होल्टर्स का, ठीक है। ये इसमें छोटे छोटे स्ट्रक्चर डेवलप हो जाते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखो इसमें ये वाला इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। फिर आता हमारा सूडो होल्टर्स। सूडो होल्टर्स लगभग होल्टर्स की तरह होते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। ये शॉर्ट होते हैं, मॉडिफाइड होते हैं सूडो होल्टर्स में, और इनमें डम बेल, एक डम बेल की शेप में आ जाते हैं। देखो ये डम बेल की शेप में आ गए ये वाले विंग्स, ये हमारे सूडो होल्टर्स होते हैं। ये किसमें हमारा देखा जाता है, स्ट्रेपिस टेरा में, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल था। ये हमना, हमने सारे के सारे हमने मॉडिफिकेशन देख लिए विंग के, कंप्लीट हेमिलेट्रा से लेके हमारा सूडो होल्टर्स तक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching the.